पैदा होने के बाद बच्चे की immunity आपको पता है बहुत पुअर होती है, राइट। अब आपके डॉक्टर ने भी आपको बोला होगा कि बहुत ज़्यादा भीड़ मत करो, तो मैं भी ये वीडियो इसीलिए बना रही हूँ कि मैं इतनी सारी डिलीवरीज करा रही हूँ पच्चीस छब्बीस साल से। मैंने देखा है बच्चे का पैदा होना एक जश्न होता है, एक सेलिब्रेशन होता है। मानती हूँ बिल्कुल होता है, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, सब फैमिलीज़ में एक एक अलग सी खुशी आती है। माँ को भूल के सब बच्चे की तरफ दौड़ जाते हैं और पूरा घर वाले, पूरे मोहल्ला आके कमरे में कोई मिठाई ला रहा है, कोई खाना ला रहा है, कोई कुछ ला रहा है, कोई कुछ ला रहा है। बट मान के चलिए बच्चे की immunity बहुत पुअर होती है, ठीक है। स्पेशली अगर माँ को सिजेरियन हुआ है तो माँ और बच्चा दोनों उस समय ससेप्टेबल हैं, उनको बहुत जल्दी इन्फेक्शन हो सकता है। तो प्लीज़ कमरे में भीड़ ना करें। जो भी बच्चे को गोदी ले रहा है हाथ अच्छे से साफ़ करें साबुन से, या फिर जो आपके सैनिटाइज़र्स होते हैं उसको साथ में रखें। जितने भी पढ़े लिखे लोग हैं सब सैनिटाइज़र्स अपने पास रखते हैं, या फिर डिस्पोजेबल ग्लव्स रखते हैं, जिससे ग्लव्स से ही बच्चे को उठाएं, जिससे बच्चे को इन्फेक्शन ना हो। अब इस मानसून सीज़न में क्योंकि ऑलरेडी बच्चे की इतनी immunity कम है, साथ में इतना ज़्यादा इन्फेक्शन बड़ों को भी हो रहा है, कभी अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो रहा है, कभी सोर थ्रोट हो रहा है, कभी ब्लॉक नोज़ हो रही है, कभी फीवर आ रहा है, तो इन सब का असर बच्चे पर जाएगा, डेफिनेटली जाएगा। बच्चा भी क्योंकि अब अब इस दुनिया का एक पार्ट है, वो पेट के अंदर से निकल के अपने प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट से निकल के बाहर आ चुका है। तो आपको बहुत ध्यान रखना है। बच्चे को हो सकते हैं रैशेस, आपके हाथों से कोई इन्फेक्शन जाएगा, बच्चे को रैशेस हो जाएंगे। बच्चे को आप किस कर रहे हैं, बच्चे को प्यार कर रहे हैं, गाल से गाल लगा रहे हैं, आपके कॉस्मेटिक्स, आपके मुंह में से जो बैक्टीरिया है वो बच्चे को जाएंगे, उसको इन्फेक्शन होगा। रैशेस के साथ साथ उसको इन्फेक्शन के साथ साथ फीवर हो सकता है, उसकी immunity कम है इस वजह से उसको डायरिया हो सकता है, उसको और भी तरह तरह के बैक्टीरियल वायरल इन्फेक्शन हो सकते हैं। बहुत से बच्चों को रैशेज हो जाते हैं पूरी बॉडी में, बहुत से बच्चों को माता निकल आती है जो कि बहुत गलत है। बहुत से बच्चों को माँ के पेट से ही इन्फेक्शन निकलता है। कई बार माँ को विजाइना में हर्पीज होता है या फिर फंगल इन्फेक्शन होता है, किसी तरह का कोई इन्फेक्शन होता है जो कभी-कभी बच्चे को बहुत ज़्यादा नुकसान करता है। उसमें सबसे ज़्यादा जो खतरनाक इन्फेक्शन है वो है हर्पीज। इसलिए हर्पीज की माओं को हमेशा नॉर्मल डिलीवरी मना करी जाती है। तो बेसिकली आपको इन सब चीज़ों को ध्यान रखना है जो मैंने बोला है। साथ में अब आप बच्चे को घर लेके जा रहे हैं, बच्चे के कपड़े चेंज होंगे, बच्चा कपड़े गंदे करेगा, उल्टी करेगा, कई बार जो आप दूध पिला रहे हो वो गिरेगा, बच्चे को इन सब से इन्फेक्शन होता ही है। साथ में बहुत से लोग डायपर्स यूज़ नहीं करते, नीचे नैपीज लगाते हैं। तो आपको क्या चेंजेस लाने हैं बच्चे की washing में, बच्चे के कपड़े की washing में। बच्चे को नहलाने का तो मैंने आपको बता दिया, आपको गर्म पानी से, हल्के कोसे पानी से नहलाना है, बट कपड़ों को कैसे धोना चाहिए उसके बारे में कुछ टिप्स हैं जो आप जरूर सुनिएगा। पहली बात तो जो एडल्ट्स हैं, जो बड़े हैं, उनके कपड़ों के साथ बच्चों के कपड़े मिक्स ना करें, क्योंकि एडल्ट्स की बॉडी के सिक्रीशंस, एडल्ट्स के जो भी इन्फेक्शंस हैं वो बच्चे के कपड़ों के साथ धुलेंगे तो डेफिनेटली इंटरकनेक्शन होगा। बच्चे का इन्फेक्शन बड़ों में और बड़ों का इन्फेक्शन बच्चे में जाएगा। बड़े तो हो गए बड़े, उनकी तो immunity अच्छी है, बट बेचारा बच्चा तो अभी पैदा हुआ है, तो प्लीज़ बच्चों के कपड़े बड़ों के कपड़े के साथ मिक्स ना करें।
सेकेंड चीज़, जो बच्चे के पॉटी वाले कपड़े, जो नैपीज़ हैं, अगर आप उसको डिस्पोजेबल नहीं पहना रहे हैं, आप डायपर नहीं पहना रहे, तो नैपीज़ को बाकी के जो ऊपर के झबले हैं या जो भी आप कुर्ता पहना रहे हो, जो भी कपड़े पहना रहे हो, उसके साथ मिक्स ना करें, क्योंकि पॉटी में ऑब्वियसली बैक्टीरिया ज़्यादा है, गंदे वाले बैक्टीरिया हैं, यूरिन भी है उसमें, तो वो सारे कपड़ों को अच्छे से डिटॉल से वॉश करके, डिटॉल में भिगो के, पानी से धो के फिर उनको अलग वॉश करें। उन उन कपड़ों को बाकी कपड़ों के साथ बच्चे के मिक्स ना करें। तीसरी चीज़, बहुत सारे डिटर्जेंट्स ऐसे आते हैं जो हमारी मार्केट में है, जो कि हम बड़े के कपड़ों के लिए यूज़ करते हैं, जिसमें कि जैसे बड़ी बड़ी ब्रांड्स होंगे जिसमें बहुत सारे पैराबेन सल्फेट्स होते हैं जो कि हमारे कपड़ों को साफ़ करते हैं, डिसइनफेक्ट करते हैं। बट क्या बच्चों के कपड़े हम इस तरह से धो सकते हैं? बहुत सारे हार्मफुल शैम्पूज़ हैं जो हम बच्चे के सिर पर नहीं लगाते, बहुत सारे हार्मफुल सोप्स हैं जो हम बच्चे को यूज़ नहीं करने देते। तो आपको ये अच्छे से पता है, मैं किसी कंपनी को एंडोर्स नहीं कर रही हूँ, बट जिन कंपनीज में स्पेशली लिखा है कि पैराबेन नहीं है, सल्फेट नहीं है, आप वो वाले डिटर्जेंट्स लीजिए जो बच्चे के कपड़ों को सॉफ्ट रखें, उसको ख़राब ना करें। बहुत से लोग पुराने कपड़े पहनाते हैं बच्चों को, अपने पुराने जो बड़े बच्चे हैं उनके पुराने कपड़े या फिर अपने पड़ोसियों के या फिर अपने रिश्तेदारों के पुराने कपड़े, क्योंकि वो कपड़े धुल धुल के सॉफ्ट हो चुके हैं, बच्चे की स्किन पे रैशेज नहीं करेंगे। तो कम से कम जब तक बच्चा दो साल का नहीं हो जाता, जब तक वो सब कुछ खाने पीने नहीं लगता और चलने नहीं लगता, तब तक आप उसके कपड़ों का बहुत ध्यान रखें, एडल्ट्स के कपड़ों से दूर रखें। Last but not the least, जब आप बच्चे के कपड़े धो के सुखाते हैं तो उसमें मॉइस्चर ना रहे। अगर मॉइस्चर रहेगा तो बच्चे को नमी की वजह से अंदर बहुत ज़्यादा स्किन इन्फेक्शन हो सकता है, रैशेस हो सकते हैं, और अगर ठंडा मौसम है तो उसकी चेस्ट ने अगर नमी पकड़ ली तो उसको चेस्ट इन्फेक्शन हो सकता है। और आपको भी पता है कि बच्चा ठीक से कफ नहीं कर पाता, उसका चेस्ट इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा हो सकता है, और अगर वो लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में चला गया, लंग्स में चला गया, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो जिन डिटर्जेंट्स में परफ्यूम्स हैं, फ्रेग्रेंस ज़्यादा है, आपको लगता है खुशबू आएगी, वो बिल्कुल भी यूज़ ना करें। आपके खुद के प्राइवेट पार्ट्स के लिए मैं मना करती हूँ इस तरह के डूशेस, शैम्पूज ना यूज़ करें। सिमिलरली बच्चे के लिए भी ना यूज़ करें। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करिए। मेरे को मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे फॉलो कर सकते हैं, कंटिन्यूस रील्स आती हैं एजुकेटिव, और हाँ, मेरे से आप डायरेक्ट कंसल्ट कर सकते हैं वीडियो कॉल या voice call के थ्रू। मेरी वेबसाइट पर जाके पेमेंट करिए या फिर इस नंबर पर व्हाट्सएप करिए, कॉल मत करिए।